Welcome back to my channel और आज हम बनाने जा रहे हैं masaledar bhindi. और ये सब्ज़ी हम दाल चावल के साथ, पराठे के साथ, रोटी किसी के भी साथ खा सकते हैं और बहुत टेस्टी होती है। तो आइए हम सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर आधे किलो भिंडी ली है और उसे धोकर हमने साफ़ सूखे कपड़े से पोंछ लिया था ताकि उसमें पानी ना रहे और उसे हमने ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया। आप चाहें तो अपने किसी भी साइज़ में काट सकते हैं, थोड़ा बड़ा भी साइज़ ले सकते हैं। और इसके बाद हमने कढ़ाई में ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए। और उसके बाद जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम उसमें ये भिंडी के टुकड़े डालकर उसे फ्राई करेंगे जब तक थोड़ा सा उसका कलर चेंज ना हो जाए और उसमें जो तार जैसे निकलते हैं तो वो जब तक निकलना बंद ना हो जाए तब तक उसे हम फ्राई करेंगे। और ये कढ़ाई में हमने तेल रख दिया था, ये गर्म हो गया है। और इसमें हम ये भिंडी के टुकड़े डालेंगे। और ये जो भिंडी है वो हमें धीमी आंच पर ही फ्राई करनी है। और धीमी आंच पर फ्राई करेंगे तो ये जलेगी नहीं और अच्छी तरह से ये इसका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा और अच्छे से ये पक जाएगी। तो आंच हमें धीमी रखनी है और जो तेल है वो अच्छे से गर्म होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर हमने सरसों का तेल इस्तेमाल किया है। और सरसों के तेल में अगर कच्चा रह जाए तो उसमें स्मेल आती है। तो तेल को अच्छे से हमें गर्म कर लेना है, उसके बाद ही भिंडी हमें फ्राई करनी है। नहीं तो bhindikisabji में जो कच्चे तेल की थोड़ी स्मेल आएगी तो वो अच्छा नहीं लगता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि तेल अच्छे से गर्म हो जाए। और बीच-बीच में इसे हम चलाते भी रहेंगे ताकि एक समान से ये फ्राई हो जाए और कहीं जले नहीं। तो इसे हम बराबर चलाते रहेंगे। और देखिए इसका कलर चेंज भी हो रहा है। वैसे अभी इसमें तार निकल रहे हैं तो इसे अभी हमें फ्राई करना है। और इसे लगातार हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो ये जल जाएगी भिंडी। और अब देखिए इसका कलर भी चेंज होने लगा है। तो इसे हम अभी चार पाँच मिनट और इसे फ्राई करेंगे। और ये हमारी भिंडी फ्राई हो गई है, इसे अब हम निकाल लेंगे एक प्लेट में।
और ये कढ़ाई में थोड़ा सा तेल हमने और डाला है, इसमें हम डालेंगे जीरा और उसके बाद हम डाल देंगे दो तीन खड़ी लाल मिर्च और फिर हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो हरी मिर्च ना डालें या फिर खड़ी लाल मिर्च ना डालें। वैसे ये इससे दिखने में भी अच्छी लगती है और जब सब्ज़ी के साथ हम खाते हैं तो भी इसका टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज और इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और जब ये प्याज फ्राई हो जाएगा उसके बाद फिर हम आगे की प्रोसेस चालू करेंगे। और ये टमा, ये प्याज भी है वो हमारे फ्राई हो चुके हैं। इसमें हम डाल देंगे कटे हुए टमाटर। यहाँ पर हमने दो टमाटर लिए थे। और अगर आप कम खट्टा पसंद करती हैं तो आप टमाटर ना भी डालें, अमचूर पाउडर हल्का सा डाल दें या फिर एक टमाटर डाल दें। यहाँ पर हमने दो टमाटर लिए थे। उसके बाद हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से भून लेंगे और मिक्स करके। और टमाटर को हमें यहाँ पे नरम होने तक पकाना है। अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है। और देखिए मसाला ये हमारा पिस गया है। अब इसमें हम डाल देंगे, सॉरी, भुन गया है। और इसमें अब हम डाल देंगे एक चम्मच दही और एक चम्मच मलाई। ये घर की ही मलाई है और इसको हम अब जल्दी से मिक्स करेंगे, नहीं तो ये दही दही जो है वो फट सकता है, तो उससे जो इसका टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए इसको हम अच्छी तरह से चलाएँगे। ये सब चीज़ें डालने का मतलब ये है कि जो मसाला है वो थोड़ा गाढ़ा हो जाता है और उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और जो मसाला है उसका जो क्वांटिटी है वो बढ़ जाती है और अच्छे से जो भिंडी है उसमें ज़्यादा मसाला दिखाई देता है तो वो अच्छी लगती है खाने में। और इस मसाले को भी हम तब तक पकाएँगे जब तक इसके जो ऑयल है वो किनारे पे आ जाएगा, तब हम समझ जाएँगे कि जो मसाला है वो हमारा भुन गया है। और इसे भी हम चलाते रहेंगे। मलाई और दही से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार इस तरह से सब्ज़ी बनाकर देखिए तो ये सब्ज़ी आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत टेस्टी भी लगती है। दाल चावल के साथ तो ये सब्ज़ी जैसी भिंडी बनाओ तो बहुत अच्छी लगती है। और ये मसाला जो है वो हमारा अच्छी तरह से तैयार हो गया है। और अब जो हमने भिंडी फ्राई करके रखी थी वो भिंडी इसमें हम डाल के और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और अब इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है।
और इसे हम मसाले में अच्छी तरह से भिंडी को मिक्स कर देंगे। और इसे अब हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि ये पहले ही हम फ्राई कर चुके थे भिंडी और मसाला भी हमारा भुन चुका था। तो अब लगभग ये सब्ज़ी हमारी रेडी है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए। और इसमें अब लास्ट में हम डालेंगे नमक और इसको भी हम अच्छी तरह से अब इसमें मिक्स कर देंगे। और नमक हमने इसमें पहले इसलिए नहीं डाला था क्योंकि पहले ये क्वांटिटी इसकी ज़्यादा दिखती है तो उसमें अगर पहले से नमक डाल देंगे तो नमक ज़्यादा भी हो सकता है। तो भिंडी पूरी पकने के बाद फिर इसमें हम नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और ये सब्ज़ी हमारी भिंडी की तैयार है। और लास्ट में इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया। तो ये कैसा लगा आपको वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, इसे लाइक और शेयर कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कीजिए। और धनिया डालने के बाद हम गैस को कर देंगे बंद। और देखिए इसमें कितना अच्छा कलर आया है और ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी लग रही है और बनी भी है बहुत टेस्टी।